मेरे अब तक के जितने भी वीडियोस हैं ना, सारे के सारे वीडियोस में शायद इससे सस्ता प्रोडक्ट कोई नहीं था। क्यों बोले तो अभी जो मेरे हाथ में देख रहे हैं ये एक लियोन लाइट है, फ्लेक्सिबल। ये मतलब बहुत ही सस्ता है, दो ढाई सौ रुपये में आपको सेट मिल जाता, मतलब दो पीस। तो पिछले वीडियो में मैं जब एंग्री बर्ड का बनाया था तो वो थोड़ा महंगा हो गया था, क्यों बोलते तो उसके अंदर चार लाइट थे मतलब, और साइज़ भी ज़्यादा रहने की वजह से महंगा था। पर इसमें कोई वैसा नहीं है, मगर लाइट सेम है। देखो यहाँ पर पूरा का पूरा फ्लब है ये, मतलब वाइट पट्टी लगा और यहाँ पर भी और यहाँ पर, मतलब तीनों तरफ पूरा का पूरा पैक है। और ये जो ब्लू वाला हिस्सा है ये है हमारा लाइटिंग वाला, मतलब यहाँ से लाइट ब्लिंक होता। और आप चाहे तो इसको अभी जैसा स्क्रीन पे देख रहे हैं ऐसा गोल रिंग लगा के हेडलाइट के ऊपर यूज़ कर सकते हैं, या फिर कहीं पर भी नाम लिखना चाहे तो आप अपने हिसाब से इसको बेंड कर सकते, तोड़ या मरोड़ सकते हैं। और एक बात, इसमें रेड, ब्लू, ग्रीन, येलो चार कलर है आपको, मतलब चार अलग अलग कलर मिल जाते। तो सबसे पहले अभी ये ब्लू मेरे पास है ना, तो अभी मैं आपको ब्लू का डेमो टेस्ट करके बता रहा। देखो यहाँ पे देखो, सिर्फ यहाँ एक तरफ से लाइट मतलब जल रहा हमारा ब्लू वाला, और उसके तीनों तरफ से मतलब ये बंद है। तो ये था इसका डेमो। और एक मोस्ट इम्पॉर्टेंट बात, ये इसकी पैकिंग है। अगर इनकेस कभी फ्यूचर में ये टूट गया यहाँ से तो आपको क्या घबराने की ज़रूरत नहीं है। देखो यहाँ पे पहले समझो, लाइट के पीछे जो हल्का सा ब्लू कलर का पट्टी लगा है, देखो एक दो तीन चार, यहाँ पे हल्के हल्के डाट लगे हुए मतलब काले कलर के। तो खैर इसमें देखो समझ में आता है, ये एक ब्लू कलर की, सॉरी येलो कलर की पट्टी लाइट है मेरे पास टुकड़ा, ऑलरेडी ये टूट गया। तो मैं अभी आपको स्क्रीन पे समझाऊंगा कि इसको मतलब सॉल्टरिंग कैसे करते। तो यहाँ देखो, यहाँ कैंची लगे हुए, मतलब कैंची का निशान है। तो अभी आपको क्या करना है, पहले इसको पलटाओ, मतलब पलटाने के बाद अभी देखो यहाँ अच्छे से समझ में आता है, एक, उसके बाद ये दो तीन चार, मतलब हर एक एक इंच के ऊपर एक डाट लगा हुआ है, मतलब काले कलर का एक टिपका या एक निशान बना हुआ है। तो आपको क्या करना है, जो काला निशान है ना, यहाँ से आपको वायर काटना है, सॉरी ये जो लाइट है इसको काटना है। मतलब अगर कभी इनकेस इसका जो वायरिंग है वो टूट गया या साल्टरिंग निकल गया ना, तो यहाँ से आपको क्या है, एक इंच के उतना लाइट को काट देना है। और ये जो एक इंच का जो टुकड़ा बचा, अभी ये कोई काम का नहीं है, रखो या फिर फेंक दो, कोई प्रॉब्लम नहीं। अब क्या करना है, देखो यहाँ पे दो वायर दिख रहे, तो इसमें क्या करना है, अब ये भी थोड़ा इंपॉर्टेंट है। अभी जैसा स्क्रीन पे देख रहे हैं बिल्कुल ऐसा ही हल्का सा इसके ऊपर का रबर को काटना है, मतलब एक डेढ़ एम एम के उतना काटना है, ज़्यादा नहीं, मतलब अगर ज़्यादा काट दिए तो लाइट बाहर आ जाता। हल्का सा अभी जैसा स्क्रीन पे देख रहे हैं ना, बिल्कुल एक से डेढ़ एम एम के उतना रबर को काटना है। काटने के बाद अब ये जो रबर कटा, मतलब जो कट के बाहर आ रहा रबर, इसको निकाल देना है वहाँ से। निकालने के बाद आपको दो वायर दिखते हैं सॉल्टरिंग करने के लिए। तो देखो मैं अभी ये रबर को निकाल रहा, तो अभी अच्छे से कटा नहीं है, देखो अभी कट गया। काटने के बाद इसको छिल के बाहर निकाल दो, बहुत आसानी से निकल जाता है, बहुत पतला और नरम रहता, कोई हार्ड हार्ड आइटम नहीं होता ये। बस ये निकल गया, अब इसको फेंक दो। अब क्या करना है, यहाँ देखो स्क्रीन पे ये दो, ये माइनस और ये प्लस, मतलब दो वायर आपको दिख गए। अब क्या करना है, बस यहाँ पे दो वायर को सॉल्डरिंग कर दो, जैसे स्क्रीन पे देख रहे हैं ऐसा। अगर आपके पास सॉल्डर नहीं है तो कोई भी इलेक्ट्रिकल की दुकान पे, इलेक्ट्रिशियन की दुकान पे हर किसी के पास मिल जाता है।
जो लाइट के साथ जो वायर आए थे वही वायर को निकालो और इसके साथ सोल्डरिंग कर दो, बस आपका काम हो गया। और एक ख़ास बात क्या है, ये सबसे सस्ता भी पड़ता और हंड्रेड परसेंट वाटर प्रूफ है और इसके अंदर डस्ट भी नहीं जाता, तो मतलब लॉन्ग टाइम के लिए बहुत दिनों तक आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। तो एक बेस्ट तरीका था, इसीलिए मैं बताया। क्यों बोलता हूँ, जो एंग्री बर्ड का जो लाइट बताया था मैं पिछले वीडियो में, वो थोड़ा महंगा था, तो उसकी वजह से मेरे को समझ में आया कि भाई चलो कुछ सस्ता वाला भी रखना, तो ये सस्ता भी है और अच्छा भी है। ओके, तो ये तो हो गया। अब इसका डेमो देखो, ये है येलो कलर का अभी लाइट, मतलब वायर कट गया फिर भी हम इसको एक इंच लाइट कम कर दिए, फिर से वायर को सोल्डरिंग करके अब यूज़ कर रहे हैं। और एक ख़ास बात देखो, ये जो लाइट है ना, आप इसको मन चाहे आप जितना चाहे उतना बेंड कर सकते हैं इसको, चाहे आप इसको घुमाओ, तोड़ो, मरोड़ो, या फिर कोई नाम लिखना चाहे, देखो कितना बेंड हो गया, आठ नंबर, या फिर S A B C D जो कुछ चाहे लिख सकते हैं आप। तो खैर ये तो उसका डेमो था। अब क्या करेंगे, ये जो गाड़ी का जो हेडलाइट है दोनों डूम सब में सेम है, चाहे अप्पी, अल्फ़ा, बजाज कोई भी गाड़ी हो, ज़रूरी नहीं कि सिर्फ बजाज की गाड़ियों में, हर गाड़ियों में सेम तरीका है। लेने के बाद क्या है, यहाँ पे देखो ये डस्ट रहे, ये अभी जो देख रहे हैं ना आप, ये डस्ट है। अभी अब ऐसा नहीं समझ में आता आपको, देखो थोड़ा सा मैं ऐसा साफ कर रहा करे तो देखो यहाँ से मिट्टी जो है ना वो हट रही। देखो यहाँ पे देखो ये है साफ एरिया, मतलब यहाँ मिट्टी थी साफ हो गई, और यहाँ पर मिट्टी लगी हुई, डस्ट लगा हुआ है। ये इसीलिए बता रहा मैं, क्यों बोल तो सबसे पहले इसको साफ करना है हमको, करने के बाद इसके ऊपर हम फेविक्विक लगा के लाइट को चिपकाएंगे। अगर मिट्टी रहा या डस्ट रहा ना तो सही से नहीं पकड़ता। और एक बात क्या, अभी ये जो आयरो देख रहे हैं आप, मतलब ये नीचे निशान जो है ना, ये है नीचे का हिस्सा, मतलब ये नीचे डाउन, आप डाउन साइड और उसके बिल्कुल ऊपर अपोजिट में, ऊपर से क्या करना है आपको, यहाँ से लाइट को लगाना स्टार्ट करना है। मतलब समझे, ये जो लाइट ख़त्म हो रहा है, देखो ये है आयरो का जो निशान है नीचे, उसके बिल्कुल ऊपर, और यहाँ से लाइट स्टार्ट करना है आपको फेविक्विक लेके, थोड़ा एक बूंद फेविक्विक लगा दो। लगाने के बाद ये अच्छे से पकड़ लेता। अभी जैसा स्क्रीन पे देख रहे हैं बिल्कुल ऐसा ही करना है, या फिर शायद बहुत से लोग समझ भी गए होंगे कि इसको कैसे लगाना है। बस बहुत आसान है, हल्का हल्का सा बस इसको ऐसे ऐसे घुमाते रहो और थोड़ा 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 फेविक्विक डाल दो, अच्छे से पकड़ लेता है। फिर भी और एक बार मैं आपको स्क्रीन पे बता दे रहा, देखो एक बूंद पहले डाल दिए, फिर एक बूंद ऊपर से डालो, वो नीचे तक आ जाता। ओके आ गया, देखो अभी यहाँ पर देखो ऊपर डालने के बाद ये नीचे तक आ गया। फिर इसको थोड़ा सा पलटाएंगे, पलटाने के बाद अभी यहाँ पर देखो एक बूंद आप फेविक्विक डालेंगे तो देखो राइट साइड नीचे की तरफ जा रहा। तो ये है इसका सही तरीका, सही और सटीक तरीका है। तो ऐसा लगाएंगे तो आपका फेविक्विक भी कम लगता और अच्छे से मजबूती से ये पकड़ लेता। देखो अभी फिर से हम लोग डाले, फिर राइट साइड की तरफ उतर रहा एक एक खतरा। तो ये है इसका सही और सटीक परफेक्ट और हंड्रेड परसेंट सही तरीका है। तो ऐसा करके लगाएंगे तो आपका लाइट भी ख़राब नहीं होता और फिटिंग भी जो है अच्छा और नीट एंड क्लीन हो जाता, मतलब देखने के लिए भी कोई कचरा नहीं दिखता, अच्छा ऑफिशियल दिखता देखने में। तो देखो एक रिंग हो गया, तो ये था सही तरीका। अब क्या करेंगे, अभी पहले बाहर से लगाए, अब अंदर से भी डालना है। अंदर से राउंड नहीं डालना है आपको, बस ऊपर एकदम जो ऊपर का साइज है उसमें एक बूंद डाल देना है ताकि अच्छा पकड़े। फिर एकदम नीचे जो एरो का निशान था वो एरो के पास डाल दिए, फिर उसके लेफ्ट साइड में एक, फिर उसके राइट साइड में एक, मतलब ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ चारों तरफ चारों दिशाओं में डाल देना है। डालने के बाद और ये जो जॉइंट हो रहा है देखो आपस में ऊपर आके जॉइंट हो रहा ना यहाँ पर, और ये रबर के पास हल्का सा डाल दो ताकि कभी ये जॉइंट आपस में खुले ना, मतलब ज़्यादा मजबूती के लिए यहाँ पे डालना है। फिर उसके बाद क्या है देखो अभी जैसा स्क्रीन पे देख रहे हैं यहाँ पे रबर पे डाल दिए। अब मोस्ट फाइनल काम, इसके बाद कुछ करना नहीं है। यहाँ पे क्या करो, ये जो हमारा बॉडी है आयरन का, तो यहाँ पर भी एक बूंद फेविक्विक डाल दो। डालने के बाद उसके बाद क्या करना है, देखो ये जो वायर है ना इसको फेविक्विक के ऊपर लगा दो। इससे क्या होता है, कभी अगर आप ये डूम को खोलेंगे लाइट को चेंज करने में वगैरह, तो ये वायर जो है ना ये लाइट के साथ उखड़ जाता कभी कभी। अगर उखड़ गया तो अभी जैसा स्क्रीन पे बताया था मैं वैसा कर लेना है। अभी जो तरीका बताया मैं फेविक्विक का, ये ना उखड़े, मतलब वायर नहीं उखड़ना बोल के ऐसा फेविक्विक डाल देना आपको, ओके। तो खैर ये तो हो गई फिटिंग, दोनों का भी तरीका बता दिया मैं आपको। देखो दोनों डूम हो गए। अब क्या करना है, ये राइट का और ये लेफ्ट साइड का, तो यहाँ पर भी देखो बहुत आसान और सटीक तरीका बता रहा हूँ। ये है हेडलाइट का होल्डर, और ये जो गाड़ी है ना ये बी एस सिक्स की है, ओके। चाहे बी एस फोर हो या बी एस थ्री, उसके नीचे या ऊपर कोई भी हो। ये है अपना इंडिकेटर और पार्किंग का लाइट, उसके बिल्कुल नीचे और अंदर आएंगे ना तो यहाँ पर आपको एक कपलर मिलेगा, मतलब एक होल्डर बोल सकते हैं या जेंट भी बोल सकते हैं। देखो ये है ब्लू कलर का, अगर आप राइट साइड का देखेंगे तो उसमें ग्रीन कलर का रहता। तो खैर कोई भी हो, आप भी बजाज अल्फा सब गाड़ियों में सेम तरीका ऐसा ही है। तो उसमें क्या है, ये जो कपलर है इसको निकाल लेना है, निकाल के जो जॉइंट है उसको बाहर निकाल लो। और एक बात, अब यहाँ पर क्या है, हमको एक अच्छी बात क्या बोले तो हमको कोई वायर काटने वाले नहीं है, मतलब कोई भी वायर को काटना कूटना नहीं है हमको। बस यहाँ पर देखो ये एरो के पास ये बीच का है अर्थिंग और ये वाइट वाला है पार्किंग का मेन। ये दो वायरों में वायरों को जोड़ दो। अगर आप यहाँ पर इसको काट के जोड़ना चाह रहे हैं तो अच्छी बात है, नो प्रॉब्लम। या अगर आप वायरिंग को काटना नहीं चाह रहे या वारंटी का प्रॉब्लम है बोल के अगर डर है तो नो प्रॉब्लम। देखो अभी जैसे स्क्रीन पे देख रहे हैं, कपलर के अंदर दो वायरों को ऐसे जोड़ दो, मतलब इसके अंदर डाल दो, बेंड कर दो। बेंड करने के बाद थोड़ा करीब नहीं रहना ये, मतलब शॉर्ट सर्किट होने के चांसेस नहीं। फिर उसके बाद जैसा स्क्रीन पे देख रहे हैं कपलर को जैसा खोले थे वैसा लगा दो। इससे क्या है, चाहे आप बी एस सिक्स की गाड़ी तो दूर की बात, अगर फ्यूचर में B S seven eight nine ten भी आया ना तो आपको वायरिंग के लिए मामले में घबराने की ज़रूरत नहीं है, कोई प्रॉब्लम नहीं होता वायरिंग को। ऐसा लगा दो। फिर उसके बाद जो हेडलाइट का होल्डर था वो भी लगा देना है। फिर ये जो वायरा जो बाहर आ रहे हैं एक्स्ट्रा उसको अंदर ढकेल दो। ढकेलने के बाद ये जो हेडलाइट का जो डूम है खोले थे उसको लगा दो। बस दोनों को भी ऐसे ही लगाना है, चाहे आपके पास अप्पी, अल्फ़ा, बजाज, टीवीएस, किंग कोई भी गाड़ी हो, सब में सेम हंड्रेड परसेंट सटीक तरीका है। और ये जो ब्लू वाला है ना, तो इसमें ब्लू लगाए हम, चाहे तो इसमें आपको रेड, ब्लू, ग्रीन और येलो चार अलग अलग कलर है, आपको जो समझ में आया जो अच्छा दिखा कलर वो कलर आप लगा सकते हैं। तो इस गाड़ी में क्या है, ये गाड़ी वाले को ब्लू होना था तो इसलिए मैं ब्लू करके लगा के बताया। तो इसी में ये यही वीडियो के नीचे लिंक है डिस्क्रिप्शन में, और बहुत सस्ता भी है, हर कोई ख़रीद सकते हैं। ढाई सौ या दो सौ चालीस, दो सौ तीस रुपये तक मिल जाता आपको। तो अगर पसंद है तो ख़रीद सकते हैं, इसी वीडियो के नीचे लिंक है। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद।